Shanti Swaroop जी, बा, बाबा साहब के बारे में मीडिया बहुत सारी बातें हमेशा छुपा जाता है, तो वो कौन सी बातें हैं हम आपसे जानना चाहेंगे जो मीडिया बाबा साहब डॉक्टर bhimrao ambedkar के बारे में छुपा जाता है, उसके बारे में बताएं।
देखिए, असलियत तो यह है कि किसी भी आंदोलन का एक तो ऊपरी आवरण होता है, एक उसके सिद्धांत होते हैं जिस पर वो महापुरुष स्टैंड करता है।
जी, जी।
बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के स्टेचू में माला डालना, उनके चित्र को अपने इस्तेमाल करना, उस पर फूल चढ़ाना, ये एक आम चलन बन गया है भारतवर्ष का। मगर असली बाबा साहब तो बहुत मजबूत है ना। असली भारत बाबा साहब तो इनसे हजम भी नहीं होंगे। ये बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर को जो आज गले लगा रहे हैं, उनका इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि वो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के विचारों से सहमत हैं या उनके एजेंडे पर काम कर रहे हैं। ये बात समझने की ज़रूरत है कि ये जब ठगा जाता है किसी को, तो ठगने के बहुत सारे तरीके हैं। एक प्रोफेसर जगन्नाथ उपाध्याय हुए हैं, बीएचयू के प्रोफेसर थे, यद्यपि वो ब्राह्मण थे मगर बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के अनुयायी थे, बौद्ध धर्म के बहुत अच्छे अभ्यासक थे, अनुयायी थे। उन्होंने एक बार कहा कि आप ये मत समझना कि इस देश में बौद्धों का कत्ल हुआ, भिक्षुओं की गर्दनें काटी, विश्वविद्यालयों में आग लगाई, उसी वजह से आप समाप्त हो गए ना। एक जो सबसे बड़ी उनकी नीति थी बौद्ध धर्म को समाप्त करने की, वो क्या थी? प्रेमालिंगन। प्रेमालिंगन किसको कहते हैं? अरे बौद्ध और हिंदू भाई भाई, आओ भैया आओ भैया, कर दिया खत्म। ये प्रेमालिंगन बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के साथ अब चल रहा है। क्या चल रहा है? बाबा साहब आपकी फोटो को माला और आपके विचार पे ताला। माला आप देख रहे हैं ना, इनके सारे मंच पे बाबा साहब के फोटो मिलेंगे, फोटो मिलेंगे। और जो उनकी विचारधारा है उसका क्या हो रहा है? जो बाबा साहब का एक समग्र वांग्मय है जो अंबेडकर फाउंडेशन से छपता है। अंबेडकर फाउंडेशन किसके अंडर है? बीजेपी सरकार के अंडर है। बम्बई में उसका मेन ऑफिस है, एजुकेशन मिनिस्ट्री महाराष्ट्र सरकार, वो किसके अंडर है? वो बीजेपी की सरकार के अंडर है। दोनों में इतना सुरताल एक है कि दोनों ही बाबा साहब का अनुवाद नहीं छाप रहे। वो अंग्रेजी में नहीं छाप रहे महाराष्ट्र वाले, और ये दिल्ली में जो अंबेडकर फाउंडेशन है, ये उनका हिंदी में जो अनुवाद था उसको, यद्यपि अनुवाद भी गलत था, उसको नहीं छाप रहे। क्यों? कि बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के विचार का प्रचार ना हो जाए। बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर का विचार क्या पाकिस्तान के पक्ष में है? नहीं। बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर का जो विचार है क्या राष्ट्र विरोधी है? नहीं। तो फिर क्या दिक्कत है? कारण यह है कि इस देश की शासक जातियां इस देश के पिचासी प्रतिशत लोगों को तबाह और खत्म करना चाहती हैं, और बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर का विचार, बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर का साहित्य उस पिचासी प्रतिशत आबादी को सम्मानजनक तरीके से, अधिकारपूर्ण तरीके से स्थापित करना चाहते हैं। सैद्धांतिक मतभेद है कि वो हमारे अधिकारों पर डाका डालना चाहते हैं। बाबा साहब इनके अधिकारों की रक्षा करना चाहते हैं, उनको वास्तव में वो अधिकार प्रदान करना चाहते हैं। ये तो जिस तरीके से एक जानवर को दिखा दिखा करके उसको लिभाते ना, मांस का टुकड़ा दिखा दिखा के उससे सर्कस में काम कराते हैं और बाद में उसको ठग लेते हैं, ऐसे ही हमारे साथ इनका चल रहा है। बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर को तो ये हजम कर ही नहीं सकते। बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर तो एक ज्वालामुखी हैं, विचारों की ज्वालामुखी है। बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर का विचार सीधा एकदम अकल से टकराता है। तुम कहते हो कि हमारे धर्म में प्रश्न नहीं कर सकते, बाबा साहब कहते हैं वो धर्म ही धर्म क्या है जिस जो प्रश्न का मुकाबला ना कर सके। बाबा साहब के गुरु थे भगवान बुद्ध। भगवान बुद्ध कहते हैं कोई बात इसलिए भी मत मानना अगर जो मैं कहता हूँ। ये क्या कहते हैं, जो हमारी बात नहीं मानेगा वो देशद्रोही, जो हमारी बात नहीं मानेगा वो राष्ट्रद्रोही। तो बाबा साहब का और इनका जो सोच है बिल्कुल कंट्रास्ट है। बाबा साहब इस देश के ज़मीन में धसे लोगों को जिन्होंने इनको धांस दिया उसको ऊपर उठाना चाहते हैं, और ये लोग झांसे दे दे करके, सब्ज बाग दिखा दिखा करके हमारे लोगों को रसातल में पहुंचाना चाहते हैं। तो दोनों में बड़ा अंतर है। दो, दो, दो विचारधाराएं हैं। जो यहाँ का मीडिया है, बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की अभी एक लालू जी ने एक बात कही थी मोदी जी से कि मोदी जी अगर बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर का इतना ही सम्मान करते हैं तो उनकी एक किताब है एनिहिलेशन ऑफ कास्ट, आप उसको बीए के कोर्स में लगा दीजिए ना। ये बात हम भी कह रहे हैं। बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर का लिटरेचर आप सिलेबस में क्यों नहीं लगाते हैं? बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की किताबें आप सारी लाइब्रेरियों में क्यों नहीं पहुंचाते हैं? उल्टा हो क्या रहा है कि बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के वॉल्यूम जो सारी लाइब्रेरियों में गए थे, अब एक विशेष षड्यंत्र के तहत उनको हटाया जा रहा है, उनको निकाला जा रहा है और कह दिया जाता है कि वो तो इशू हो गए, वापस नहीं आ रही। ये सब षड्यंत्र भैया अब हम सब समझने लगे हैं। आज सम्यक प्रकाशन की किताबें जो हम छापते हैं, क्योंकि वो इस देश के जो मूल निवासी हैं, जो इस देश के धरती पुत्र हैं, उनके जीवन में प्रकाश लाने के लिए लिखी जाती हैं। इसलिए इस भारतवर्ष में लाइब्रेरी के लिए हमारी किताबों की खरीद पर अघोषित प्रतिबंध, सरकारी कोई खरीद नहीं होती हमारी, और प्रकाशन सरकारी खरीद से चलते हैं। हमारे जितने भी प्रकाशन है, मैं ही नहीं, उनकी किसी की भी कोई किताब सरकार नहीं खरीदती है। तो इसका कारण क्या है कि वो हमें अपना भक्त बना के रखना चाहते हैं। कैसा भक्त? जो हर वक्त उन्हीं का चरण वंदन करता रहे, उन्हीं की जय जयकार करता रहे और अधिकार मांगे नहीं।
बाबा साहब कहते हैं कि इस देश की धन धरती में हमारा बराबर का हिस्सा है, जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी भागीदारी, और भागीदारी ये देना नहीं चाहते, इसलिए बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर का फोटो दिखाते रहो और पीछे से बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की मूर्ति धड़ाधड़ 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 तोड़ते रहो। ये इनका चरित्र है, हम सब समझते हैं। अब मुझे नहीं पता ये समझते हैं या नहीं समझते हैं। अब आगे ये चीज़ बहुत देर तक चलने वाली नहीं है। आने वाला समय बहुत अच्छा समय आ रहा है और बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की स्थापना का समय आ रहा है। बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के विचार के अनुकूल सरकार नहीं है, बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के विचार के अनुकूल यहाँ की न्यायपालिका नहीं है, बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के विचार के अनुसार यहाँ की राजनीति नहीं है, यहाँ की कार्यपालिका नहीं है, यहाँ का मीडिया नहीं है, और फिर भी अगर उनकी विचारधारा सर चढ़कर बोल रही है तो इसका मतलब ये बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के दुश्मन उनको ख़त्म करने में नाकाम है, और बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की अपने स्वयं की महानता उनको सारे संसार में स्थापित करने में पूरी सक्षम है। आज जापान से लेकर अमेरिका तक, आज कनाडा से लेकर ऑस्ट्रेलिया तक बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की महिमा रोज स्थापित हो रही है। ये बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर इनके काबू आने वाले नहीं हैं। यहाँ ये इस बहाने से, बाबा साहब की उपेक्षा करने के बहाने से अपने चरित्र का परिचय जरूर दे रहे हैं, बस इतना अंतर है।
आप थे हमारे साथ Shanti Swaroop baudh जी, जिन्होंने बताया कि ब-, मीडिया जो है, जो मेन स्ट्रीम है, वो बाबा साहब की इन बातों को नहीं दिखाता है और जो समाज तक नहीं पहुंच पाती हैं बाबा साहब की वो सारी बातें जो समाज तक पहुंचनी चाहिए। आपने हमें समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
बहुत साधुवाद।
jai bhim. अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।